है आप यहां से हो जाए इसमें बंद हो गई और के लिए अनलॉक और बाई आई यह डिरक्ट खोल के बैटी एक कोई बटन बटन दवाना यह राजा भाई उठा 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 ना कोई कनेक्टिंग लाइट हुन्ड़े का पुराला लोगो आप आज आते हैं इस तो इदर की द आपने अभी तक Newly Launched Alkazar तो बहुत देखी होंगी, बहुत परी वीडियो भी यूटूब पे देख ली होंगी, तेकिन अभी तक आपने एक भी ऐसी वीडियो नहीं देखी होगी, जिसमें आपको पुरानी Alkazar से नई Alkazar में साम में खड़े करके Features दिखाए हों कि वही क्या क्या नया Feature या क्या-क्या नई चीज़े देखने के लिए मिलती हैं, तो फड़ा फट वीडियो को स्टार्ट करते हों और एक तरफ से देखते हैं कि हमें क्या-क्या Changes Cars में देखने के लिए मिलते हैं, बहुत को फ्रंट से स्टार्ट करने से सबसे पहले, मेजर-मेजर Changes क कि बात करने हैं, यह तो घड़ी अपने पुरानी यह घड़ी है नई, पुरानी की बात करें यह भी Crata से मिलती जलती है bhaai, जो पुरानी Crata आती थी यह N line से मिलती जलती लग रिगली, क्योंकि अप्डnięट हो चुकी है, इसमा बात करें तो आप यहां पर देखते थे थे क हमें 3D टाइप में थोड़ा सा यहां पे गिरिल दे दी जाती थी, क्यूप्स की फॉर्म में रेक्टेंगल की फॉर्म में, इस तरह से पूरा गिरिल हमें यहां देखने के लिए मिलती थी, बैसे मैं एक बात और बता दूँ, आपको दोनों ही टॉपेंड वेरियंट्स हैं, यह बात में इसली ही कहा रहा हूँ, क्यों लोर वेरियंट्स में 17 इंचस के अलाइवील आते हैं, लेकिन यहां पर दोनों में ही 18 इंचस के अलाइवील हमें यहां देखने के लिए मिल रहे हैं, और यहां अगे एगर में घ्रल किवर करते हूँ, तो आप देखेंगे अलगी लुक हो चुके हैं, ग्रल के डाक रूम, यह देखने Alrighty, डाक क्रूम के साथ आपू यहां गोर देदी जारी है, अर्फेंट केम्रा यहां भी थे, प्रेंट कैमरा बहां भी है, उन्ड़ी का लोगों यहां भी है बट यहां पर पुराना वालो है, यहां पर नए वाला लोगों आचुपा है, साल्टा सिल्वा फिनिश वाला, एक चीज़ पर ज्यान देंगे हैं, रडार, लेवल टू अडास मिल जा रहा है, वट यहां पर य कंपनी जो नई जितनी विकार आ रही है, फॉगलम्प मेलती ही गाय, जस लाइक आपको मैं क्या ही देखाओ, इधर आ जाते हैं जैसे, यहां पर अपनी हो गई, एक्स्टार हो गई, फॉगलम्प नहीं है, इधर आ जाओ, आई टैन कड़ी है, फॉगलम्प नहीं है, इध अगर DRL की बात करूँ इस तरह से, C-shape उल्टा या फिर यू बोल सकते हो आप, और नीचे की तरफ आपको वाइट फॉगलम्प के साथ, आपको यहां दो इंटीगेटर दे दिये जाते थे, और दो ही इंटीगेटर आपको और वीम पर मिल जाते थे, बहीं अगर बात करत आपको पूरा का पूरा का पूरा का पूरा आपको मेजर चेंज यहां पर देखने के लिए मिल जाता है, डी क्रूम में है, बाई, डी क्रूम कुछ भी कहलो, डाक खरोम यहां मिल जा रहा है, डाक क्रूम यहां मिल जा रहा है, मेजर चेंज किया है, यह देख रहा है, गाड़ी लॉक हो गई, गाड़ी अनलॉक हो गई, बट भाई, यहाँ पर अगर मैं यह करने जाता हूं, ग्राइवर साइग गेट पे चलते हैं, तो एक तो पहली वाद यह पॉंपों ही बंद हो चुकी है, second thing, गाड़ी जो लॉक होगी, वो यहाँ से हो जाएगी, इसमें बंद हो गई, और यह केवल संसर है, कोई बटन नहीं है, गाड़ी अनलॉक करनी है, यहाँ से नहीं होगी, केवल यह हो गया, बस अनलॉक नहीं होगी, अनलॉक कहां से होगी, यहाँ से, यह, यह करना है नहीं इंचिस के alloy wheel के साथ यहाँ पर आप कार देखने के लिए मिले हैं, आगे फ्रंट में disc brake देखने के लिए मिले हैं, और कुछ इस तरह के alloy देखने के लिए मिलते हैं, बहीं आ जाता हूँ अगर मैं इधर वाई, पूरे के पूरे alloy की शकल चेंज हो चुकी है, डिस्क brake यहाँ मिलना हैं, बहीं पूरा dual tone, बहीं, डिकर टालॉइ, पहतरीन लग रहा हैं, अच्छे लग रहा हैं, इंप्रैसिव लग रहा हैं, दोनों को इस तरह से आप यहाँ देख सकते हैं, कितने changes हैं, डन रेपोर्ट हैं यहाँ और चीज़ों पर बात करते हैं, यहाँ पर आप अब आ जा रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं, अधर भी आ जा रहा है, आराम से, सारी चीज़े पुराने नहमे हैं, बट, अलकजार जो यह ऊपर ऊपर देख रहा है, बहुर बुरा सा भाई, उठा उठा सा, ना कोई connecting light, हुंड़ई का पुराना logo, और यह को ज़स तरह से एर की light आपको यहां दे दी जारी है, और camera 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 पीछे का, आप आ जाते हैं इधर भाई, तो इधर की दो शकल ही change हो चुकी है, एकदम साल्टा silver finish, एकदम premium बाली, नया हुंड़ई का logo, connecting light आ चुकी है reverse में, टर्बो की वैजिंग हो दर, signature top invariant की भी वैजिंग आ चुकी है, और camera की बात करें, तो वो यही बर्ग प्लेस या, इसके प्लेट भाई, इसमें थोड़ा सा light chrome या फिर साल्टा silver finish का यूज किया गया है, जबकि वहाँ पार एक dark chrome का यूज किया गया है, बाकि यहां से आप दोनों cars को एक साथ देखेंगे, जमीन आसमान का अंतर लगेगा यह facelift है किवल, generation change होती ना, तो एक अलगी होती ही फिर तो का, लेकिन यह क्या है, किवल एक facelift है, not the generation change, नहीं बाई, चलें अब कार के अंदर, तो सबसे पहले की की बात कर लेता हूं, की बहुत डिफरेंस होगा, क्योंकि इतना बड़ा generation gap आया है, generation, sorry, मैं बार बार generation gap बोल जाओ, facelift है तो की तो चेंज होई होगी, तो भाई, यह रही अपनी इस कार की की, और इस कार की अगर बात करूं, न्यू की, तो यह रही भाई, इस कोई changes नहीं है, भाई, यह मिल्कुल, अगर साथ में रखती जाएं, और मिला दी जाएं, तो आप पहचान भी नहीं कौन सी, किस कार की जाओी है, तो वड़ावर बापस रख लेते हैं, भाई, इस कार की तो इधर वाली पॉकेट में रख ले रहे हैं, चलिए सबसे पहले बात करते हैं, इंटीर में, गोस्ते ही भाई, क्या क्या चीज़े देखने के लिए मिलने हैं, यह जी ऑनोगी कार आप यहां पर जान देंगे, बिल्खुल बड़ी है, नई में भी ऑटोमेटिक मिल जाता है, बहुत सारी चीज़े हैं, बाकी यह इंटीर, ट्रेटा से मिलता जुलता लगेगा, इस तरह से आपको पूरा स्टेरिंग भी इस तरह का कुछ है, यह अपना आमडेस्ट हो गया अटोमेटिक आये, अर्वेम हो गया, पैनारोमिक सन्रूफ हो गया, डेंडेपोर है इतनी बात है, और बाकी एंबेंट लाइटिंग भाई, हल्की हल्की सी, यह देख रहे है, जल्ले यह मज़ेदार, एक दुन चौंचक बना रखा है गाडी को, ठीक है, आप इसे बन कर द सौरी, डाक क्रोम निए भाई, लाइट शेड़ेज, पहाँ पे कितना डाग डाग ता, यहाँ पे देखे, कितना बड़े अलग रहा है, एकदम बैतरीन हो चुका है, इंटिरियर जमीन आसमन का उंतर हो चुका है, पुरानी ग्रेटा का था, इसमें नहीं ग्रेटा का छु तो Panoramic Sunroof मिलेगी, डीजल का Top End Variant लोगे Panoramic Sunroof नहीं मिलेगी, डीजल से Sunroof को हटा दिया गया है, अब आप कहोगे मेरे पैसे तो बरबाद हो गया, मैं नहीं अलकजार भी लूँगा, और ये सब चीजे मुझे Panoramic Sunroof भी नहीं मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं है, कंपनी ने यहां पर देखेंगे स्टेरिंग को तो ब्लैक नहीं रखा गया हलका ब्राउनिश टाइप का शेड आपको यहां दे दिया जाता है, बाकी तो एसी एसी वेंट होगा, सब होगा यहां पर बाकी सब से मिन चीज भाई, पुरानी में मैं भी तेखांगा आपको यह देख रह आज जी, अरे बंद नहीं किया भाई, मैंने खूला था कि अगर सेंसर इतनी आसानी से काम करेंगे तो कैसे काम चलेगा भाई, इदर आते हैं, तो भाई अगर आप अलकजार नियू में, तो आपको सेग्मेंट लीडिंग मैं इसलिए बोल ला हूँ, आगे की फ्रेंट दो सेट्स तो आपको वेंटीलेटेड मिली रही है, लेकिन पीछे की दो भी वेंटीलेटेड सीट्स देखने के लिए मिलती हैं, अगर आप 6 तर का अप्शन लेते हैं तब, भाही अगर मैं आ जाता हूँ, पुरानी वाली की तरफ अपनी है, तो भाही यहाँ दीजल लेलो, बिल्कुल बात सही हा, आपको मिल जाएगा बैनोरामिक संडूफ, ठीक है, लेकिन आपको चारो की चारो सीट वेंटिलेशन के साथ देखने के लिए नहीं मिलेंगी यहाँ पर नहीं में फीचर आया तो पराने में कैसे दे दिंगे, तो यह चीज आपको यहाँ पर फाइदा मिल सकता है, थोड़ा बात, इतना जाएदा नहीं है, बाकी अगर मैं इंटीरियर की बात करूँ, तो इंटीरियर भाई देख लो, यह कैसा है, रफ रफ सा, बिल्कुल, मतलब एवर ग्रीन वाला कुछ कर लो इसमें, और वो कितना पीमियम था, यह सा तारे डिफेंस तो आ मौहल बनाने वाली, देन रेपोर्ट है, बाकी तो कोछ इस तरह से थे, चेंजेस इदर चलते हैं, थोड़े चेंजेस और देखा दे रहा हूँ, जी, यह इस तरह से, यह है इसका साइड वीव, और यह है अपना इसका साइड वीव, बाकी अगर नहे वाले के प्राइस की बात करेंगे, तो पेक्ट्रॉल का बेस वेरियंट 14.99 लाक भाई 15 लाक रूपीज, और डीजल में बेस वेरियंट 15.99 लाक रूपीज, 16 लाक रूपीज, अब लोग यह मत कहना, आप सो करतें बरावर हैं, बाई बेस वेरियंट की बात कर रहा हूँ, ऊपर की ने, बेस के जितने भी उपर वेरियंट हैं, सब में पेक्ट्रॉल और डीजल की फ्राइस बरावर हैं, यह केबल बेस वेरियंट में एक लाक का डिफ्रेंस आपको देखने के लिए मिलेगा, चलिए, तो कुछ इस तरह से था डिफ्रेंस हमने देखा, जब आप पुरानी अलकदार से निव अलकदार पे शिफ्ट करेंगे, तो आपको क्या क्या डिफ्रेंस देखने के लिए मिलेंगे, चलिए तो कुछ इस तरह से थी अपनी वीडियो, वीडियो पसंद आई हो, कार पसंद आई हो, चैनल के सब्सक्राइब करें, लाइक शे कमिट करते रहें, वीडियो अपने के लिए आपको का बहुत बहुत धन्यवाद.